नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit पे। तो दोस्तों मैं आपको पहले Taiwan का बाजार दिखा देता हूं, उसका बिहेवियर पैटर्न दिखा देता हूं, फिर चाइना ने क्या बोला है। चाइना ने बोला नहीं है, करके कुछ दिखाया है, वो आपको पता होना चाहिए। तो ये देखिएगा सत्रह चार सौ का हाई बनाया था इन्होंने, और आप देख रहे हो वहां से बिहेवियर पैटर्न देखोगे तो लगातार चाइना का जो पैटर्न है वो बियरिश पैटर्न बना रहा है। Taiwan का जो बाजार है वो पूरी तरीके से बियरिश पैटर्न बना रहा है। और ये एक पर्टिकुलर सिग्नल होता है जब सेंसिटिव इंफॉर्मेशन ऑफ कॉन्फ्लिक्ट किसी भी कंट्री में आती है कि उसके stock market को आपको जज करना होता है कि किस तरीके से वहां पे पेन आ सकता है। पेन ये ज़रूरी नहीं है कि कोई बड़ा होगा या छोटा होगा, पेन ये बताता है कि अगर कोई एग्रेसिव स्टेटमेंट या फिर एक्शंस लिए गए तो उससे देखेगा जो स्टॉक्स होते हैं उनमें गिरावट देखने को मिलती है। तो Taiwan के बाजार में देखिएगा कितनी बिग बिग बड़ी बड़ी कैंडल बनी है, ये आप देख सकते हो, पूरी तरीके से चेकआउट कर सकते हैं आप, बिल्कुल अच्छी तरीके से आप चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन ऐसा क्यों हुआ है ये आपको पता होना चाहिए। जो सोर्स मैं बता रहा हूँ वो सोर्स मिंट है। मिंट पे जाके आप पूरी तरीके से ये इंफॉर्मेशन चेक कर सकते हैं और ये क्या बोला गया है और ये कब बोला गया है ये आपको पता होना चाहिए। तो कहा गया है सुसाइड अटैक इफ नेसेसरी, यानी कि सोल्जर्स ऑफ चाइना ये कह रहे हैं कि हम एनी टाइम अपनी सुसाइड भी कर सकते हैं अगर देश के लिए हमें कुछ मर मिटने की कस्में दी गई या फिर हमें कुछ करना पड़ा। चाइना ने ये सिग्नल किसको दिया है? स्ट्रॉन्ग सिग्नल दिया है Taiwan को, और उन्होंने ये कहा है कि वो वॉर के लिए रेडी हैं एट एनी सेकेंड। ये आपको पूरी रिपोर्ट देखने को मिल रही है, ये मैं पूरी रिपोर्ट आपको बता रहा हूं कि यहाँ पे सुसाइड अटैक इफ नेसेसरी ये सोल्जर ने बोला, चाइना ने स्ट्रॉन्ग सिग्नल दिया Taiwan को कि एनी टाइम एनी सेकेंड हम लोग वॉर शुरू कर सकते हैं। ये देखिएगा बीजिंग ने सिग्नल कैसे दिया पोटेंशियल अटैक ऑन Taiwan का, पूरी डॉक्यूमेंट्री के through chasing to the dreams ये करके देखिएगा। यहाँ पे पूरी तरीके से जिनपिंग भी आपको देखने को मिलेंगे, प्रेसिडेंट ने भी बात बोली है सो मैनी टाइम्स। अमेरिका क्या कर रहा है बैकफुट पे ये भी आपको पता होना चाहिए। ये देखिए स्ट्रॉन्ग सिग्नल दिया है पूरे चाइना की आर्मी ने और चाइना के प्रेसिडेंट ने। आप देख सकते हो यहाँ पे पूरी तरीके से इस तरीके का पोटेंशियल जो रिस्क है वो आप जानते हैं, ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है stock market के लिए, और stock market ऐसी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन पे तुरंत रिएक्ट करता है। तो अगर आप देखेंगे rising tension, international concern, Beijing देखेगा Sent strong signal regarding the preparedness for the potential attack on Taiwan. ये मिंट पे अपडेट आ रही है, ये कोई भी ऐसी अपडेट ना सोचिएगा कि ये कहीं से उठा के आपको दे दी गई है। ये मिंट सोर्स है, आप पूरी तरीके से ये इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं। ये पीएलए कौन है ये आपको पता है, चाइना की आर्मी है। और ये डिटर्मिनेशन है एट एपिसोड की जो पर्टिकुलर इन्होंने सीरीज बना के, डॉक्यूमेंट्री बना के बताया है कि हम पूरी तरीके से रेडी हैं। कब बताया है? पीएलए नाइन्टी सिक्स्थ एनिवर्सरी पर। तो पूरी आर्मी की एनिवर्सरी पर अगर इस तरीके से बता रहे हैं कि कॉम्बैट के लिए रेडी हैं, तो आप समझ सकते हो stock market के लिए कंसर्निंग अपडेट है, जहां पे पूरा वर्ल्ड का मार्केट रशिया और Taiwan को लेकर काफ़ी बिजी है। रशिया और Taiwan में भी एग्रेशन आ सकता है, आ चुका है। और ब्लैक सी में क्या हो रहा है, आप क्रूड ऑयल में देखो क्या हो रहा है, ग्रेन्स में क्या हो रहा है, ग्रेन डील क्या हो रही है, तो वहाँ पे ऑलरेडी पेन तो आपको देखने को मिल रहा था, लेकिन यहाँ पे ये जो चीज़ आई है ये बहुत बहुत सीरियस है। आप देख सकते हो different services, location, footage, military exercise, ये सब कुछ बता के Taiwan को सिग्नल दिया गया है कि अपने गोल कैसे पूरे कर सकती है पीएलए, यानी कि आर्मी ऑफ चाइना अचीव कैसे कर सकती है अपने गोल्स को। और यहाँ पे इस पे सप्लीमेंट किसने दिया है कि US move to send Taiwan weapon worth rupees two eight eight three eight crore likely to provoke China. आप देख सकते हो अमेरिका को तो यही काम है, दो छोटे देश या बड़े देश लड़ें और वो हथियार सप्लाई करें, क्योंकि इस समय अमेरिका की इकॉनमी रिसेशन में है। रशिया में भी देखिएगा बहुत बड़ी पावर है आर्म्स की, इसीलिए अमेरिका ये दिखाना चाहता था, इसीलिए ज़्यादा यूक्रेन को सपोर्ट किया गया और इतना बड़ा कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो गया जहाँ पे यूक्रेन जैसी कंट्री एकदम ख़त्म जैसी हो गई है। और आप देख सकते हैं सेम चीज़ यहाँ पे देखने को मिल रही है। आप देख रहे हो कि Taiwan को हथियार सप्लाई करने हैं, इसलिए यहाँ पे ज़्यादा फोकस है और पूरी तरीके से ये चीज़ें दिखा रही हैं। He vowed that in a real battle if he exhausted all his ammunition he would regard his fighter jet as final weapon. तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे पूरी तरीके से अमेरिका का ये एक मोटिव रहता है कि छोटे देश प्रवोक करो और बड़े देशों से देखिएगा जीडीपी पे असर पड़े उनकी और पूरी तरीके से सिचुएशन क्रिएट हो। तो द थिंग इज, ये चीज़ें आपके सामने हैं, ये आप देख सकते हो और ये stock market में भी देखने को मिल रही हैं। तो थोड़ा सा कॉशियस रहना है, दो दिन इस, इस पर्टिकुलर वीक में तो कॉशियस रहना है, Nifty Bank Nifty दोनों को लेकर after this information. Thank you so much.